Hello everyone, welcome to careersinfo dot in. This is Ritu Pandey. स्वागत करती हूँ आपका करियर इन्फो में। और यहाँ पर टीचिंग से रिलेटेड जो भी जॉब्स आती हैं उसे मैं प्रोवाइड कराती हूँ, आपको अपडेट करती हूँ। तो यहाँ पे आज GD Goenka में पब्लिक स्कूल है, GD Goenka, वहाँ से recruitment आई हुई है। पर ये टीचिंग की नहीं है, इसमें अलग-अलग पोस्ट हैं और अच्छी पोस्ट हैं, तो वो हम देखेंगे। और ये जो recruitment आई हुई है आपको वेबसाइट पे ही इसका एडवर्टाइजमेंट मिल जाएगा, तो आपको ज़्यादा इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है। और वेबसाइट की लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दूंगी, आप वहां से चेक कर सकते हैं। और साथ ही में यदि आप अभी-अभी चैनल से कनेक्ट हुए हैं तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और एक प्यारा सा थंब जो है आपका लाइक वाला वो ज़रूर दबा दीजिएगा, जिससे मुझे मोटिवेशन मिले कि मैं और भी अच्छे वीडियोस आपको और भी अच्छी अच्छी जो रिक्रूटमेंट्स आती है उसको मैं अपडेट करती रहूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। जो recruitment आई हुई है उसे हम देखेंगे डिटेल में। तो ये मैं आ गई हूँ वेबसाइट पे और जैसा कि मैंने बताया कि वेबसाइट पे ही इसका एडवर्टाइजमेंट आपको अवेलेबल है, वहीं से आप चेक कर सकते हैं। तो जो GD Goenka school एक काफ़ी अच्छा स्कूल है और ये हर सिटी में लगभग सारे सिटी को कवर करता है जहाँ पे ये स्कूल अवेलेबल है आपको। तो इसमें जॉब करना एक काफ़ी जो है अच्छी अपॉर्चुनिटी है। बट हालांकि यहाँ पे अभी टीचिंग की तो recruitment नहीं है, बट यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फ्रंट डेस्क एग्जीक्यूटिव फीमेल के लिए ये recruitment आई हुई है, अकाउंटेंट की है और ऑफिस क्लर्क की है। तो यहाँ पे एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं। फ्रंट डेस्क एग्जीक्यूटिव जो कि फ़ीमेल के लिए है ये recruitment, यहाँ पे graduate with English literature having excellent communication skills होने चाहिए आपके पास। साथ ही में MBA HR and marketing से आपने किया हो और degree degree diploma in public relation, diploma in computer हो तो आपके लिए काफ़ी अच्छा होगा, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, इसमें ये चीज़ है कि ये ये जो पोस्ट है ये सिर्फ फीमेल के लिए है, मेल के लिए नहीं है। नेक्स्ट जो अगली recruitment है वो अकाउंटेंट के लिए है, जिसमें आपने एम कॉम किया हो या C A with five year का एक्सपीरियंस हो आपके पास कंसर्न फील्ड में, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही में कंप्यूटर स्किल्स भी आपकी होनी चाहिए और working with Tally, Core, Draw and Excel का भी आपको नॉलेज होना चाहिए, तो आप इसमें ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। हालांकि इसमें अगर आपने एम ए एम कॉम भी किया हुआ है और आपका एक्सपीरियंस अच्छा खासा है, आपको टैली की नॉलेज है, कोर ड्रॉ और एक्सेल की नॉलेज है, जो कि आजकल लगभग सभी कंप्यूटर की नॉलेज रखते हैं, अगर उन्होंने इस तरीके से कुछ पढ़ाई की है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं। सी ए अगर नहीं भी किया है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ऑफिस क्लर्क की recruitment है। M C A with five years of experience in concern field, अगर आपने एम सी ए किया है कंसर्न फील्ड में तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं।
An understanding of C B S E procedure जो होता है एस्पेक्ट वो आपको पता होनी चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे प्रेफरेंस आपको दी जाएगी will be given experienced highly motivated creative and enthusiastic candidates having good command over English and a flair for initiating innovative programs and activities. तो ये आपके अंदर कैपेबिलिटी होनी चाहिए, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं आ, किसी भी अगर आप इंस्टीट्यूट से जुड़ते हैं तो ये तो बेसिक हो जाता है कि आपके हाईली मोटिवेटेड होने चाहिए, क्रिएटिव होने चाहिए, इंथुसियास्टिक होनी चाहिए। तो ये इसकी रिक्वायरमेंट है। नेक्स्ट यहाँ पे रिमरमेंट की बात की गई है कि will commensurate with the profile and is not limited to the grade scale. Higherly higher emolument may be considered for deserving candidate. तो ये डिजर्विंग कैंडिडेट को काफ़ी अच्छा जो है पैकेज देंगे, ग्रेड स्केल वगैरह देंगे का है। नेक्स्ट यहाँ पे interested candidate should apply online on the prescribed application form available on our website. तो वेबसाइट पे यहाँ पे अवेलेबल है फॉर्म और एप्लीकेशन फॉर्म, उसके थ्रू आपको अप्लाई करना है। और ईमेल एट आपको ईमेल भी दिया हुआ है, वेबसाइट भी दी हुई है with latest detail resume and a recent photograph. तो आपको मेल अगर करना है तो आप, मैं तो आपको ये बोलूँगी दोनों जगह अप्लाई कर लेना आप। मैं वेबसाइट पे भी जाकर जो एप्लीकेशन फॉर्म है उसे फिल कर देना। अभी मैं आपको बताऊँगी कैसे फिल करना है। और नेक्स्ट यहाँ पे करियर ये जो मेल आईडी दी हुई है, यहाँ पर भी आप जो है लेटेस्ट जो आपका डिटेल रिज्यूम है वो और साथ में पासपोर्ट साइज़ का फ़ोटो सेंड कर दीजिएगा। इसमें ओनली नोट दिया हुआ है कि only shortlisted candidate will be called for interview. तो अगर आपका रिज्यूमे जो है, आपका एप्लीकेशन शॉर्टलिस्टेड होगा तो आपको कॉल आएगी। तो आप ऐसा नंबर रखना जिससे ईजिली अपना फ़ोन नंबर ऐसा प्रोवाइड करना अपने एप्लीकेशन नंबर में, एप्लीकेशन फॉर्म में एंड रिज्यूमे में कि जैसे ईजिली कांटेक्ट हो सके। और ये फ़ोन नंबर वगैरह दिया हुआ है, सारा कुछ यहाँ पे एड्रेस भी प्रोवाइड है आपको, आप देख सकते हैं या तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और डायरेक्टली वेबसाइट पे भी जा सकते हैं। अब यहाँ पे फॉर्म की बात करें कि आप फॉर्म कैसे फिल करेंगे, तो यहीं पे बगल में फॉर्म भी दिया हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको फुल नेम डालना है, डीओबी डालना है, date of birth, email ID, phone number, आपका दो फ़ोन फ़ोन नंबर होना चाहिए आपके। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पे फिल करना है, करंट स्टेटस आपका फिल करना है कि आपका करंट स्टेटस क्या है, आप वर्किंग हैं या सेल्फ एम्प्लॉयड हैं या अनएम्प्लॉयड हैं। नेक्स्ट यहाँ पे लोकेशन अपना फिल करना है आपको और लास्ट में आपको अपना रिज्यूम जो है इसमें अपलोड कर देना है और सबमिट का बटन यहाँ पे आपको दबा देना है। तो आप ये ऑनलाइन वेबसाइट पे ही अप्लाई कर सकते हैं। यहीं पर जब आप ये एडवर्टाइजमेंट देखने के लिए इस वेबसाइट पे जाएंगे तभी।
और साथ में आप अलग से मेल आईडी भी, मेल पे भी आप मेल कर सकते हैं, यहाँ मेल आईडी दी हुई है आपको, ठीक है। होप आपको सारा कुछ समझ में आ गया होगा। यदि कुछ रह जाता है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उसकी जो है जो भी आपकी क्वेरीज होंगी मैं उसे उसका रिप्लाई कर दूँगी। वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक यू. चैनल को लाइक ज़रूर करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए।